नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, हम लोगों का एक नया क्वेश्चन है, आइए इसको हम लोग जो है सॉल्व करते हैं, देखते हैं ये कैसे सॉल्व होगा। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों आप लोगों से एक विनम्र निवेदन है कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे और मेरा ये सीरीज़ अच्छा लग रहा हो दोस्तों, अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है कि मैं ये अच्छा काम कर रहा हूँ तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करिए। आइए दोस्तों हम लोग वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, लिखा है दोस्तों ए A+B से 33.33% कम है। ठीक है, देखिए हम लोग जब कभी मतलब कि परसेंटेज को फ्रैक्शन में बदलते हैं तो हम लोग देखते हैं कि उसमें लिखा होता है किसी एक फ्रैक्शन की दूसरे से तुलना की होती है, यानी कि फला फला से, ठीक है, कम है या अधिक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है ए, A+B से 33% कम है। ठीक है, तो 33.33% बराबर होता है दोस्तों वन बाई थ्री। ठीक है, तो ये कम है यानी कि तीन में से एक कम है, तो ये हो जाएगा दो बटे तीन। ठीक है, दो बटे तीन, लेकिन ए, A+B से, ठीक है, तो यानी कि ए जो है बटे A+B होगा, ठीक है, और ये जो है दो बटे तीन होगा। ठीक, अगली बात क्या है दोस्तों, B+C, C से इतना अधिक है। ठीक है, तो 41.66% बराबर होता है दोस्तों 41 सही टू बाई थ्री परसेंट। ठीक है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं चार तीन बारह, एक सौ बीस, तीन तेईस, दो पच्चीस, यानी कि एक सौ पच्चीस बटे तीन हम लोग इसको परसेंटेज में लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद में इसको हम लोग क्या कर देंगे, इसको हम लोग जो है एक सौ पच्चीस बटे तीन परसेंट को हम लोग जो है फ्रैक्शन के रूप में लिखेंगे, तो एक सौ पच्चीस बटे तीन गुणे सौ करेंगे हम लोग, यहाँ पर एक बटे सौ करेंगे क्योंकि जो है सौ से भाग देते हैं। ठीक है, फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए, तो पाँच बीस पंचे सौ होगा और दोस्तों ये पच्चीस चौका सौ होगा और ये पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होगा, यानी कि हम लोगों को फ्रैक्शन इसका मिलेगा five by five by twelve इतना मिलेगा। दोस्तों ये फ्रैक्शन केवल है, लेकिन हम लोगों को कमी अधिक करना है दोस्तों, अधिक करना है, यानी कि ये हो जाएगा फ्रैक्शन नया वाला जो है सत्रह बटे बारह। ठीक है, यहाँ पर सत्रह बटे बारह मिला, यानी कि दोस्तों B+C बटे सी बराबर हो जाएगा सत्रह बटे बारह। ठीक है, अब दोस्तों दो हम लोगों को क्या करना है, ये हम लोगों की फ्रैक्शन मिल गई है। यहाँ पर जो है हम लोग देखते हैं रेशियो निकालना है। तो यहाँ से सबसे शुरुआत में ए की वैल्यू यहाँ पर दो है और यहाँ पर ए की वैल्यू जो है दोस्तों यहाँ पर भी दो हो जाएगी और यहाँ पर बी की वैल्यू वन हो जाएगी, तभी तो दो और एक तीन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों दो सी की वैल्यू बारह है, यानी कि यहाँ पर सी की वैल्यू बारह हो जाएगी और बी की वैल्यू जो है पाँच हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ए और सी जो है, ए और सी तो इंडिपेंडेंट है, उसका किसी से मतलब नहीं है। पर दोस्तों यहाँ पर बी जो है पाँच है और यहाँ पर बी जो है वन है, ठीक है। तो ये हम लोगों को अंतर दिख रहा है। तो दोस्तों इस बी को पहले हम लोग पाँच बनाएंगे। आइए हम लोग देखते हैं, ऐसे लिखा है कुछ दोस्तों, A by A plus B is equal to दोस्तों क्या दिया गया है आप लोगों का टू बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ से ए जो है टू है, बी यहाँ भी टू हो जाएगा, बी वन हो जाएगा, क्योंकि दो प्लस एक तभी तीन होगा। और दूसरा क्या दिया गया है दोस्तों, B plus C divide by C बराबर सत्रह बटे बारह, ठीक है। तो यहाँ पर सी दो दोस्तों बारह है, यहाँ पर भी बारह हो जाएगा, तो यहाँ पर ये पाँच बचेगा बी, ठीक है। यानी कि बी यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर वन है, तो इसको हम लोग पाँच बनाएंगे। पाँच बनाने के लिए दोस्तों जो है इस पूरे में हम लोग जो है पाँच का गुणा कर देंगे, तो नीचे गुणा करेंगे तो ऊपर भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी पाँच का गुणा कर देंगे, तो यानी ऊपर जो है दो पंचे दस हो जाएगा, यानी कि ये जो है ये टोटल जो है आप लोगों का दस बन जाएगा, ठीक है। दो गुणे पाँच वही मतलब दोस्तों ये हो जाएगा दस आप लोगों का। और यहाँ पर जो है पूरा तीन है, पाँच में गुणा होगा तो पंद्रह हो जाएगा, पाँच बराबर ये पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ से दोस्तों हम लोग जो है दस बटे पंद्रह देखेंगे, यहाँ पर दस बटे पंद्रह, ठीक है, ये नीचे हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोगों को मिल जाएगा ए बराबर दस, ठीक है, बी बराबर बी बराबर हम लोगों को यहाँ पर पाँच मिल जाएगा और सी बराबर जो है सी बराबर दोस्तों हम लोगों को मिल जाएगा बारह, ठीक है। यानी कि हम लोगों का यहाँ से रेशियो क्या मिल जाएगा, A ratio B ratio C बराबर हो जाएगा दस रेशियो पाँच रेशियो बारह। यही हम लोगों का दोस्तों आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर दोस्तों आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी तरीके के एक नए वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, तब तब तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का हृदय से धन्यवाद। जय हिंद।